For more Bollywood Gossip, hit the bell icon and never miss a video. जहां इंडिया के कुछ हिस्से आज भी संचनीला बंसाली की मागनिमो पस पदमावत की रिलीज के खिलाफ प्रोटेस कर रही है, इस फिल्म को सप्राइजिंग ली बॉर्डर पार पाकिस्तान से क्लीन चिट मिली है और इस फिल्म की रिलीज काफी ग्रांड होगी. इस फिल्म का नाम इनीशली पदमावती था और ये फिल्म राजपूत रानी पदमावती की कहानी है जिन्होंने दुश्मन के हाथों अपनी लाजगोने से पहले ही जोहर कर लिया. इस फिल्म में पहली बार हमें दीपीका बादकोन और शाहिद कपूर की जोड़ी नज़र आएगी. शाहिद इस फिल्म में राजपूत राजा रावल रतन सिंग का रोल अदा कर रही है. पर इस फिल्म के हाइलाइट है मीन और सिनिस्टर रन्वीर सिंग जो इस फिल्म में आंटिगॉनस अलावदीन खिलजी के रोल में नज़र आएंगे उनकी एंट्रेंस तो स्टेलार है ही और पूरी फिल्म के दोरान उनका मीन और मनीय सिंग औरा काफी इंप्रेसिव है फिल्मेकर संचलीला भंसाली ने एक बार फिर अपने टालेंट को इस हिस्टोरिक सागा में बखो भी दर्शाया है और उनके सिग्निचर ग्रांड सेट्स और स्टेला फिल्म मेकिंग अबिलिटी से ये फिल्म सभी का दिल चीत रही है तो पदमावत के पाकिस्तान में ग्रांड रूलीस के बारे में आपका क्या कहना है हमें जरूर बताएं